मध्य प्रदेश के बुर्हानपूर के पास साग फाटा रेल्वे स्टेशन पर नई दिल्ली मुंबाई रेल्मार्ग पर 18 सितंबर को मिले डेटोनेटर के मामलेवे रेल्वे ने अपना पक्ष जारी किया है मध्य रेल्वे के सीपी आरो डॉक्टर स्वापनील नीला ने बयान जारी कर बताया बुर्हानपूर के पास नई दिल्ले मुंबाई रेल्मार्ग पर जो की भुसावल रेल्मंडल में आता है पर 18 सितंबर को रेल्वे ट्रैक पर डेटोनेटर मिलने की घटना सामने आई थी उन्होंने कहा कि इस घटना में डेटोनेटर उपयोग किये गए हैं या डेटोनेटर रेल्वे के नियमित काम में उपयोग किये जाने वाली डेटोनेटर है जिससे पटाखे बोला जाता है, विशेश परिस्थितियों में इन पटाखों का उप्योग किया जाता है, जिसकी आवाज काफी तेज होती है, जिससे ट्रेन का चालक अलर्ट हो जाता है 18 सितंबर को ट्रैक पर डेटोनेटर लगाये गए थे, जिसका कोई और शित्ते नहीं था, इन डेटोनेटर्स को किसने और क्यों लगाया था, इसके गहन जाच आरपीएफ पुलिस द्वारा की जा रही है, सभी एंगल से इसके जाच की जा रही है, जाच पूरी होने पर सभी लोगों के साथ साजा की जाएगी। इस घटना में जो डेटोनेटर्स इस्तमाल किये गये हैं, यह रेलवे के द्वारा रेगुलर काम में इस्तमाल किये जाने वाले डेटोनेटर्स है, इन्हें पटाके बोला जाता है, और जब यह फट्टे हैं, तब इसकी बहुत टेज आवाज होती है, जिसके चलते चालक क आगे हुए हुए अब्स्रक्शन या धुन्द और कोहरे के समय में किसी सिगनल की जानकारी मिलती है। ये डिटोनेटर्स रेलवे द्वारा रिगूलरली इस्तमाल किये जाते हैं। ऐसे डिटोनेटर्स को वहां पे लगाया गया था। इन डिटोनेटर्स को उस वक्त पे साख़टा स्टेशन के करीम लगाने का कोई औचित नहीं था। इसलिए इन डिटोनेटर्स के लगाने के बारे में आरपीएफ के द्वारा गहन जाच की जा रही है। इसको लगाने के लिए या इसको जिसने भी जिस भी वक्ति के द्वारा लगाया गया है उसकी पूरी तैकिकात की जा रही है और इसके लिए सभी धर्टिकोन से तैकिकात की जा रही है जब भी इसके बारे में इसके आगे की जानकारी प्राप्त होगी वो सारी जानकारी साजा की जाएगी एक बार हमारे शोरूम में अवश्य पधार है हमारा पता है मेडिकल कॉलेज के आगे स्टिली रोड सागर SCJ ब्रांच 2 सराफा बाजार सागर